हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK online centre में। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड, जिसके अंतर्गत आप यूपीएसआई और एएसआई के लिए कैसे ऑनलाइन आवेदन करेंगे, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, कैसे आप जो है कि डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे, सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये इसका मेन साइट है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से इसके मेन साइट पे चले आएंगे। आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, जिसमें आप अप्लाई ऑनलाइन करेंगे। अगर पहले से आप जो है कि इस फॉर्म को अप्लाई कर चुके हैं, अगर ओटीपी का प्रॉब्लम है तो ओटीपी एक्टिवेशन यहाँ से कर सकते हैं, कैंडिडेट लॉगिन यहाँ से कर सकते हैं, फाइनल प्रिंट आउट आप यहीं से निकाल सकते हैं। अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भूल चुका है तो फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करके अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को फॉरगेट कर सकते हैं। ठीक है, तो हम नए कैंडिडेट हैं, नए यूजर हैं, हम पहली बार इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, इसलिए हम इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, अप्लाई ऑनलाइन। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने प्राइमरी स्टेज आएगा, जिसमें आप अपना पर्सनल डिटेल यानी व्यक्तिगत विवरण फिल करेंगे। तो सबसे पहले आवेदक का फर्स्ट नेम, इसके बाद लास्ट नेम यहाँ से फिल करेंगे, पूरा नाम फिल करेंगे कैंडिडेट का यहाँ पे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ से फिल करेंगे, जो भी कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ हो यहाँ से फिल कर सकते हैं हाई स्कूल के बेसिस पे। पिता का नाम यहाँ से फिल करेंगे, माता का नाम यहाँ से फिल करेंगे, जेंडर चूज करेंगे, मेल है या फीमेल, जो भी आपका रहा हो यहाँ से चूज करिए। मोबाइल नंबर दीजिए, मोबाइल नंबर को कंफर्म करिए। आधार नंबर देना है तो दीजिए, वरना कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर कंपलसरी नहीं किया गया आधार नंबर को। ईमेल आईडी दीजिए, ईमेल आईडी को कंफर्म करिए। नेशनलिटी चूज करिए यहाँ पे इंडियन। इसके बाद अदर इन्फॉर्मेशन में क्या आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं, अगर हैं तो यस करिए यहाँ पे। जैसा ही आप यस करेंगे आपके सामने कुछ और इन्फॉर्मेशन खुल के ओपन हो जाएंगे। अगर आप अदर स्टेट से इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो इसको नो करिए यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पर जो कि स्टेट को चूज करिए, किस स्टेट से आप जो कि अप्लाई कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अलावा, तो जो भी आपका स्टेट है उसको चूज करिए। ठीक है, इसके बाद कैटेगरी आपका जो कि सीधे जनरल में सेंड कर दिया जाएगा। ठीक है, अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो इसको यस करिए। क्या आप S T, S C, O B C, E W S श्रेणी के अंतर्गत आरक्षण या आयु में छूट का लाभ प्राप्त करना चाहते हैं? ठीक है, ये छूट उनको मिलेगी जो ओबीसी है, एस टी, एस सी है तो उनको छूट मिलती है, या ई डब्ल्यू एस जिनके पास है उनको छूट मिलेगी। तो मेरे पास है इसलिए इसको यस करेंगे। ठीक है, जैसा ही आप यस करेंगे आपके सामने निवास प्रमाण पत्र किसके द्वारा जारी किया गया है, यहाँ पर जो भी आपका जारी किया गया उसको यहाँ से नाम फिल करिए, किस डेट को जारी किया गया है। निवास प्रमाण पत्र जो ओबीसी कैंडिडेट है उनका जो है कि 1 से 2 साल पुराना हो तो चलेगा, ज़्यादा पुराना आपका नहीं लग सकता है। ठीक है, और जाति आपका ओबीसी वालों का 1 अप्रैल 2023 के बाद का ही चाहिए, अगर पुराना है तो नया आप बनवा लीजिए, तभी आप इस फॉर्म को जो है कि फिल करिएगा। ठीक है, इसके बाद आप अपना जो है कि सर्टिफिकेट नंबर फिल करिए जो आपके निवास प्रमाण पत्र पे दिया गया होगा। इसके बाद गृह जनपद, आप किस जिले से इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं उस जिले का नाम यहाँ फिल करिए।
कैटेगरी चूज करिए, general, EWS, OBC, SC, ST, जो भी आपका कैटेगरी वहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे हमारा ओबीसी है, ओबीसी चूज करेंगे। इसके बाद किसने आपको सर्टिफिकेट को जारी किया, यानी जाति प्रमाण पत्र किसके द्वारा जारी किया गया। हम लोगों के डिस्ट्रिक्ट है जो कि तहसीलदार जारी करते हैं, तो तहसीलदार चूज करेंगे। आपका और डिस्ट्रिक्ट के अलग होंगे तो अलग चूज कर सकते हैं। किस डेट को जारी किया गया है, सर्टिफिकेट नंबर और जो कि आवेदन संख्या से फिल करेंगे, जो कि आपके जाति प्रमाण पत्र पर पूरा डिटेल यहाँ पर दिया होगा, ठीक है। क्या आप एक स्वतंत्रता सेनानी हैं, अगर हैं तो यस करिए वरना नो करिए। क्या आप उत्तर प्रदेश राज्य सरकार में कर्मचारी हैं, अगर हैं तो यस करिए वरना नो करिए। क्या आप एक सर्विसमैन है, अगर हैं तो यस करिए वरना नो करिए। इसके बाद नीचे आएंगे तो एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशन आपसे पूछा जाएगा, जिसमें आप सबसे पहले अपने हाई स्कूल का बोर्ड देंगे, किस बोर्ड से अपने हाई स्कूल पास किया है, किस सन में किस मंथ में पास किया उसको यहाँ से चूज करिए। उसके बाद पास यहाँ से चूज करेंगे, स्टेटस, रोल नंबर देंगे जो आपके हाई स्कूल के सर्टिफिकेट पे दिया गया होगा। इसके बाद सर्टिफिकेट नंबर या मार्कशीट सीरियल नंबर यहाँ से फिल करेंगे, वो भी आपके हाई स्कूल के सर्टिफिकेट पे दिया गया होगा, ठीक है। इसके अलावा इंटरमीडिएट किस बोर्ड से पास किया है, किस सन में किस मंथ में पास किया उसको चूज करिए। इसके बाद स्टेटस आपका जो है कि पास चूज करिए, रोल नंबर फिल करिए। इसके बाद जो है कि आप सर्टिफिकेट नंबर को चूज करेंगे, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे तो एसआई और एएसआई में आपको ग्रेजुएशन कंपलसरी चाहिए। अभी जो कि यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी चल रही है, जिसमें आप जो कि केवल इंटरमीडिएट जो बच्चे पास किए हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इस फॉर्म में एसआई या एएसआई के लिए ग्रेजुएशन कंप्लीट होना कंपलसरी है, ठीक है। तो जो बच्चे ग्रेजुएशन किए हुए हैं वही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कि bachelor degree comma other bachelor degree अगर आपके पास है तो any other bachelor degree, other equivalent qualification to bachelor degree recognition by government, जो भी आपका रहा है यहाँ से चूज करिए, ठीक है। इनमें से जो भी आपका रहा हो, ठीक है। इसके बाद किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से पास किया है, किस सन में पास किया है, किस मंथ में पास किया है, स्टेटस पास चूज करेंगे, रोल नंबर यहाँ से देंगे। इसके बाद आपका मार्कशीट नंबर और सीरियल नंबर आप यहाँ से फिल करेंगे, जो आपके मार्कशीट पे पूरी डिटेल दिया होता है, ठीक है। इसके बाद आप अपनी पीजी डिप्लोमा अकाउंटेंट्स या उसके समक्ष जो भी डिग्री है उसको अपलोड करिए। Post graduation diploma in accountants अगर है तो इसको दीजिए, अगर नहीं है तो उसके समक्ष जो भी डिग्री है उसको दे सकते हैं। इसके बाद ठीक है, किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से पास किया उसको फिल करिए, किस सन या मंथ में पास किया उसको यहाँ से दीजिए, स्टेटस पास चूज करिए, रोल नंबर दीजिए, सर्टिफिकेट नंबर यहाँ से फिल करिए, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ से पूछा गया O level certificate from NIELIT former DOESCC society और any equivalent qualification recognised by government. जो आप ओ लेवल का सर्टिफिकेट देंगे वो आपके नाइलेट द्वारा या डीओसीसी सोसाइटी द्वारा जो है कि प्रमाण पत्र आपका होना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है।
ओ लेवल नाइलेट चूज करिए या अदर इक्विवेलेंट, इसके समक्ष जो भी आपकी डिग्री है उसको चूज करिए, ठीक है। किस किस यूनिवर्सिटी या किस बोर्ड से पास किया है, किस मंथ या सन में पास किया है, स्टेटस पास चूज करिए, रोल नंबर दीजिए और मार्कशीट या सीरियल नंबर यहाँ से फिल करिए, ठीक है। जो भी आपका रहा है तो आपको जो है कि हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन और ओ लेवल, ये चारों आपका मैंडेटरी है। चारों को चारों आप चाहिए तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, वरना इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आएगा पोस्ट प्रेफरेंस। सबसे पहला पोस्ट आप किसको देना चाहेंगे, sub inspector of police confidential या assistant sub inspector police ministerial, तो जो भी आप देना चाहते हो उसको चूज करिए। तो पहला प्रेफरेंस मैं इस वाले को देता हूँ, सेकेंड वाला जो है कि मैं इसको चूज करता हूँ, ठीक है। क्या आप आंसू लिपि जानते हैं? अगर जानते हैं तो यस करिए, अगर नहीं जानते हैं तो सीधे नो करिए, ठीक है। आंसू लिपि शॉर्ट हैंड को बोलते हैं, ठीक है, तो आपको आनी चाहिए, ठीक है। तो इसको अगर नहीं आता तो सीधे नो करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है you are not eligible for this post, आप जो है इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे तो अधिमानी अर्हता, ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है, क्या आपने डी ओ ए सी सी या नाइलेट सोसाइटी से उच्च प्रमाणीकरण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कंप्यूटर एप्लीकेशन या, या प्रौद्योगिकी में स्नातक उपाधि या उच्च या उससे उच्च अर्हता प्राप्त किया है? अगर किया है तो इसको यस करिए और नो करिए। तो मैंने किया है इसलिए यस करेंगे, ठीक है। इसका सर्टिफिकेट नंबर देंगे, कब जारी किया गया पूरा डेट यहाँ से फिल करेंगे, सर्टिफिकेट नंबर यहाँ से फिल करेंगे, ठीक है। अगर नहीं किया आपने तो सीधे यहाँ से नो कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो क्या आपके पास विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी द्वारा प्राप्त मान्यता प्राप्त किसी संस्था या महाविद्यालय या विश्वविद्यालय से कानून में स्नातक की डिग्री डिग्री है? अगर है तो यस करिए और नो करिए। तो मेरे पास नहीं है इसलिए नो करेंगे। क्या आपने प्रादेशिक सेना में कम से कम दो वर्ष तक की सेवा की है? प्रादेशिक सेना में या टेरिटोरियल आर्मी में दो वर्ष की सेना की अगर की है तो यस करिए और नो करिए। क्या आपके पास एनसीसी बी सर्टिफिकेट है? अगर है तो यस करिए और नो करिए। इसके बाद नीचे आएंगे तो एड्रेस का डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है, जिसमें आप सबसे पहले एड्रेस वन, एड्रेस टू, गांव या कस्बे का नाम, किस स्टेट से इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, तो मैं उत्तर प्रदेश से अप्लाई कर रहा हूं तो उत्तर प्रदेश यहाँ से चूज करेंगे। किस जिले से अप्लाई कर रहे हैं, मैं बलिया से अप्लाई कर रहा हूँ तो बलिया चूज करेंगे। पिन कोड देंगे उस एरिया का। जो एड्रेस आप इसमें फिल करेंगे, अगर आपका सेम एड्रेस है तो केवल इस पर टिक करिए, आपका सेम एड्रेस फिल हो जाएगा, और अलग अलग है तो अलग अलग फिल करिए, ठीक है। तो इन सबको फिल करने के बाद पूरा डिटेल इसको फिल कर लीजिए। फिल करने के बाद नीचे आएंगे हम, प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसा ही आप प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे, आपके सामने जो कि प्रीव्यू चेक करने का ऑप्शन आ जाएगा। प्रीव्यू चेक के फाइनल सबमिट पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम इसको फिल करके प्रीव्यू को चेक कर लेते हैं अपना। जैसा ही आप प्रीव्यू को मिला लेंगे, प्रीव्यू को चेक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डिक्लेरेशन आएगा, जिसमें आप सभी को टिक करेंगे कि आपके द्वारा जो भी डिटेल है सब कुछ सही फिल किया गया, आपके द्वारा जो भी जानकारी दी गई है सब कुछ सही है।
टिक करने के बाद नीचे आएंगे, कैप्चर कोड को फिल करेंगे। अगर कुछ बाई चांस गलत हो जाता है एडिट रिकॉर्ड पे जाके इसको एडिट कर सकते हैं, वरना सबमिट एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर जो भी आपने दिया है उस पर एक ओटीपी जाएगा, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जाएगा, ठीक है। आप इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ओटीपी आने के बाद चले आएंगे इस वाले सेक्शन पे, सेकेंड वाले पे ओटीपी एक्टिवेटेड, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप अपना registration number, date of birth जो भी आपने फॉर्म भरते समय दिया है, ओटीपी जो आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी दोनों पे गया होगा, दोनों सेम होता है, दोनों में से कोई एक फिल करिए, कैप्चर कोड को फिल करिए। इसके बाद एक्टिवेट नाउ पर क्लिक करिए। जैसे ही एक्टिवेशन पर क्लिक करेंगे आपका जो कि ये फॉर्म एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद आप पेमेंट कर पाएंगे। जैसे ही आपका फॉर्म एक्टिवेट हो जाएगा, फिर से आप अपना दोबारा जो कि registration number, date of birth, इसके बाद कैप्चर कोड, इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसा ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपका पेमेंट का ऑप्शन आएगा, उसको पेमेंट करिए। आपका चार सौ रुपया पेमेंट लगेगा, आप इसको पेमेंट करिए। UPI, debit card, net banking, जिस भी माध्यम से आप पेमेंट करना चाहते हैं इसको पेमेंट करिए। इसके बाद आपका जो कि photo, signature, high school, inter और जो कि ओ लेवल का सर्टिफिकेट, इसके बाद निवास और जाति अपलोड किया जाएगा। अपलोड करने के बाद ही आप फाइनल सबमिट जो कि निकाल सकते हैं, फाइनल प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको पेमेंट कर लेते हैं अब अपना। जैसा ही आप आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से पेमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, चार सौ रुपया पेमेंट है। आप SBI, net banking, UPI, internet banking जिस भी माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं इसको पेमेंट करिए, ये आपके ऊपर है, ठीक है। जो आपको सुविधा अच्छी लगे आप इसको पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इसको पेमेंट कर लेते हैं। पेमेंट करने के बाद नेक्स्ट स्टेप हमारा खुलता है जो है कि डॉक्यूमेंट अपलोड का, ठीक है। तो जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे आप डिजी लॉकर के माध्यम से आप अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। चाहे तो आप सिंपल भी आप अपना photo, signature, high school, inter और ओ लेवल का सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र, यह सारा डॉक्यूमेंट जो कि अपलोड कर सकते हैं सिंपल तरीके से, अगर आपके पास डिजी लॉकर नहीं है तो, ठीक है। इसके बाद फाइनल सबमिट पर क्लिक करके फाइनल इसका जो कि प्रिंट आउट ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सब कुछ हम इसको अपलोड कर लेते हैं। यहाँ पर साइज भी दिया हुआ है, कितने केबी का आपको जो है कि अपलोड करना है, ठीक है, सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद फाइनल सबमिट करके फाइनल इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैंने स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको बता दी है, ठीक है। तो आपने देखा किस तरह से हमने उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड में उत्तर प्रदेश एसआई और एएसआई के लिए ऑनलाइन आवेदन किया, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की। तो आशा है ये वीडियो आशा आपको अच्छा लगा होगा, तो Like करिए, कमेंट करिए और ऐसा ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।